जम्मू एवं कश्मीर के पुलवा माजिले में सी आर पेप जवानों के काफिले पर बड़े आतंग की हमले में चवालिस वीर जवान शहीद हो गए और कई जवान अभी भी गंभीर रूप से घायल है जिनका की उपचार चल रहा है आज देश के कोने कोने में हर आम व्यक्ति के सीने में पड़ोसी देश के खिलाफ खून खोल रहा है और देश का बच्चा बच्चा चाहता है कि इस कायराना हरकत का मुप तोड़ जवाब दिया जाए नीमच्च शहर की अमार कलोनी वासियों द्वारा दो मिनट का मौन रखर शद्दांजली दी गई इस मौके पर धनेरिया काला सरपंच प्रतिनिधी निर्मल राठोर, विद्या शर्मा, सी आर्पी रिटायर नीमा लामा, प्रिथवी सिंवकई महिला पुरुष उपस्थित्थे सरपंच प्रतिनिधी निर्मल राटवर्ड ने कहा कि हम मानिय प्रधानमंत्री से निवेधन करते हैं कि इस काईराना हरकत का मूब तोड जवादे विद्या शर्मा ने कहा कि हमारे बहादुर सुरक्षा कर्मियों का त्याग व्यर्थ नहीं जाना चाहिए पूरा देश शहीदों के परिवारों के साथ कंधे सिकंधा मिला कर खड़ा है घायल जवानजल्द ठीक हो हम कलो निवासी इसकी पार्क ना करते हैं आप देख रहे हैं नीमच सिहमंत गुपता की रिपोर्ट नमाकों से सर्धान जली अर्पित करते हैं और इश्वर से कामना करते हैं उनको भगवान उनके सिरी चन्रों में इस्थान दे और उनके पारिवार को जो शत्य हुई है उसको निपटने के लिए दड़ शक्ति उनको प्रदान करें और जो ये पाजिस्तान ने काहराना हरकत करी है उसके लिए देश के प्रदान मंत्री स्री नरेन मोदी और रक्षा मंत्री सिरी सितारमन को हम सबी दुवरा मांग करते हैं कि इन जो हमारे भारत के प्रदान मंत्री ती इसको लेडी आईरन के नाम से जानते थे इंद्रा गांदी उससमय उन्होंने पाकिस्तान को मूत और जबाब दिया था उसी प्रकार से हम प्रहान मंत्री नरेन मोदी से यही अपील करते हैं के इस पाकिसतान को नक्षु fan के नक्षे से झाल